Good morning to all of you. आप सभी का आज की कक्षा में स्वागत है। इस कोरोना काल में मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अपने घरों में बिल्कुल स्वस्थ होंगे और मैं आपके स्वस्थ भविष्य की कामना करता हूँ। आज हम हमारी सामाजिक विज्ञान की पाठ्यपुस्तक के भाग अर्थशास्त्र में अध्याय नंबर एक को शुरू करने जा रहे हैं। इस अध्याय का नाम है पालमपुर गांव की कहानी। इस गांव की कहानी के माध्यम से हम जो उत्पादन होता है, उत्पादन के मूल विचारों से आपको अवगत कराएंगे कि जो हमें उत्पादित वस्तुएं चारों ओर दिखाई देती है, चाहे वो गेहूं है, चाहे वो कपास है, चाहे वो गुड़ है, शक्कर है या सूती वस्त्र है, ये जो उत्पादित जो माल है, ये उत्पादन कैसे होता है इनका, उस उत्पादन को इस गांव के कहानी के माध्यम से यहां पर बताया गया है। तो अगर हम यहां पालमपुर के गांव की अगर बात करते हैं तो यहां कोई बड़े उद्योग धंधे नहीं है। जो पहला जो महत्वपूर्ण काम है वो तो है खेती। यहां के लोग खेती से उत्पादन करते हैं। दूसरा जो महत्वपूर्ण काम है वो है लघु स्तरीय विनिर्माण। लघु लघु स्तरीय विनिर्माण की छोटे स्तर के ऊपर वस्तुओं का क्या किया जाता है, निर्माण किया जाता है। तीसरा जो काम है वो डेयरी का है, दूध उत्पादन का। चौथा काम है ये लोग पशुपालन करते हैं। इन महत्वपूर्ण कामों के अंदर ये लोग लगे हुए हैं। इसके अलावा पांचवा जो इनका महत्वपूर्ण काम है वो है परिवहन। एक स्थान से दूसरे स्थान पर संसाधनों को क्या करके जाते हैं, लेके जाते हैं। और कई बार ये प्रश्न आता है कि पालमपुर के अंदर किस प्रकार की आर्थिक क्रियाएं की जाती है, उनका वर्णन कीजिए। तो हमारे पास यहाँ पांच प्रकार की आर्थिक क्रियाएं हमें पालमपुर के गांव से देखने को मिलती है कि लोग खेती करते हैं सबसे ज्यादा, उसके बाद में लघु स्तरीय जो है कुछ छोटे छोटे उद्योग धंधे, कुटीर उद्योग जिन्हें हम कहते हैं, वो घरों में लगाए हुए हैं। इसके अलावा लोगों ने डेयरी का से जो है उत्पादन करते हैं, पशुपालन करते हैं और इसके अलावा परिवहन के जरिए वो लोग जुड़े हुए हैं। तो ये जो सारे के सारे जो पांच कार्य हम यहाँ पर देख रहे हैं, इसके अंदर उत्पादन करने के लिए कुछ प्रक्रियाओं की जरूरत पड़ती है। वो प्रक्रियाएं कौन-कौन सी होती है? नंबर एक है जैसे प्राकृतिक संसाधन। अब उस प्राकृतिक संसाधन में सबसे महत्वपूर्ण संसाधन कौन हो गया? अगर लोग खेती करते हैं तो भूमि हो गया है।
क्या हो गया है? भूमि हो गया है। दूसरा क्या है? कुछ मानव निर्मित संसाधन भी है। अब मानव निर्मित संसाधन में कौन आ जाएगा? जैसे कि आप इस चित्र के अंदर बैलगाड़ी देख रहे हैं, इस चित्र के अंदर ट्रैक्टर देख रहे हैं, तो ये क्या है? मानव निर्मित है। इसके अलावा जो तीसरी जो महत्वपूर्ण चीज आ जाती है वो पूंजी आ जाती है। अब ये ट्रैक्टर और बैलगाड़ी जो आप देख रहे हैं इसको बिना पैसे के खरीदा नहीं जा सकता है। तो ये जो चीजें हैं जो तीन हमने यहाँ पर देखी है, जो उत्पादन की क्रियाएं जो होती हैं उसके अंदर महत्वपूर्ण रूप से क्या है, जुड़ी हुई है। तो इस पालमपुर की कहानी के माध्यम से हम इन्हीं चीजों के बारे में जो है जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर परिचय कर लेते हैं जो पालमपुर गांव है वो कैसा है। तो जो पालमपुर गांव जो है उसके आस पड़ोस के अंदर गांव है, छोटे मोटे कस्बे हैं। तो इन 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 क्षेत्रों के अंदर एक सबसे बड़ा गांव आता है यहाँ पर रायगंज। और रायगंज जो है वो पालमपुर से कितनी दूर है? तीन किलोमीटर की दूरी पर है। कई बार ये प्रश्न आ जाता है कि पालमपुर की जो कहानी है उसके अंदर एक महत्वपूर्ण कस्बे का नाम बताइए, तो कौन सा होता है? रायगंज है। और इस रायगंज को एक सड़क मार्ग से जो है किससे जोड़ा गया है? पालमपुर से जोड़ा गया है, ताकि गांव से जितना भी उत्पादन होता है वो प्रोसेसिंग होने के बाद कहां पर पहुंच जाए? कस्बे के अंदर जो है चला जाए। अब कस्बे के अंदर अगर लेके जाएंगे तो फिर क्या होगा वहां? अभी हमने ऊपर देखा था, या तो बैलगाड़ी के जरिए जाएगा, या फिर किसके जरिए जाएगा, ट्रैक्टर के जरिए वहां पर जाएगा, या फिर क्या होगा, ट्रक के जरिए इनके अंदर जो है माल लोड होकर के वहां पर चला जाएगा। तो अगर हम बात करें इस गांव के अंदर तो लगभग 450 परिवार यहां रहते हैं। कितने परिवार रहते हैं? कई बार ये प्रश्न आ जाता है कि पालमपुर गांव के अंदर कितने परिवार रहते हैं, तो साढ़े चार सौ के आसपास परिवार यहां पर रहते हैं। इसमें से 80 परिवार ऐसे हैं, 80 परिवार ऐसे हैं जिनके पास अपनी भूमि है, जिनके पास क्या है, अपनी भूमि है और अपने क्या है, संसाधन है। जो हम ये कह सकते हैं उच्च स्तर के लोग हैं, उच्च जाति के लोग यहाँ पर है, उनके मकान बड़े हैं और ईंटों से बने हुए हैं। जबकि बाकी के जो परिवारों के जो लोग हैं वो दलित हैं। वो क्या हैं? दलित हैं। और ये लोग जो है कहाँ पर रहते हैं? झोपड़ी जो होती है उनमें रहते हैं, उनके मकान जो है कच्ची ईंटों के बने हुए हैं। तो जो दलित लोगों की संख्या है वो क्या है, करीबन करीबन कुल संख्या का एक बट्टा तीन प्रतिशत है और वो गांव के एक छोटे से कोने में रहते हैं। तो ये परिचय हो गया हमारा वहां की जनसंख्या का। कई बार ये पूछ लिया जाता है कि पालमपुर के जनसंख्या के वितरण को बताइए, तो जनसंख्या का वितरण जो है वो यहाँ पर है। इसके अलावा जो यहाँ रहने वाले जो लोग हैं वो उनकी जो आजीविका है वो सबसे ज्यादा किससे चलती है? खेती से चलती है। किससे चलती है? यहाँ के लोग क्या करते हैं? खेती करते हैं। और खेती करने के लिए हमें किसकी जरूरत पड़ती है? भूमि की जरूरत पड़ती है। तो भूमि के ऊपर खेती करने के साथ सिंचाई की जरूरत भी पड़ती है। तो यहाँ जो सिंचाई की जाती है वो किससे की जाती है? नलकूप से की जाती है। नलकूपों के जरिए जो है वो क्या करते हैं? सिंचाई करते हैं। इसके अलावा अगर शैक्षिक स्तर पर देखें तो यहाँ पर दो तो प्राथमिक स्कूल है, दो तो स्कूल की कौन से हैं? प्राथमिक स्कूल है और एक यहाँ पर क्या है? हाई स्कूल है।
एक हाई स्कूल है। इसके अलावा एक जो है राजकीय प्राथमिक जो है स्वास्थ्य केंद्र भी है यहाँ पर। कौन सा केंद्र है? स्वास्थ्य केंद्र भी है यहाँ पर, और एक निजी औषधालय है। कई बार ये प्रश्न आ जाता है पालमपुर के गांव के संस्थाओं की नाम बताइए, तो कौन-कौन सी संस्थाएं यहाँ पर काम करती है। तो ये गांव जो हमने लिया है एक काल्पनिक गांव है जिसके जरिए हम उत्पादन संबंधी गतिविधियों के बारे में क्या करेंगे, जानेंगे। तो पहली बात हमने की है यहाँ पर कि खेती से उत्पादन यहाँ की प्रमुख गतिविधि है। इसके बाद तो दूसरी उत्पादन की गतिविधि है उनको क्या बोला जाता है, गैर कृषि कार्यविधि। क्या बोला जाता है, गैर कृषि क्रियाएं। अब गैर कृषि क्रियाओं में मैंने अभी आपको बताया था परिवहन गैर कृषि में आ जाता है। इसके अलावा जो है लघु जो कुटीर उद्योग गांव के अंदर है वो किसमें आ जाता है, गैर कृषि में। डेयरी आ जाता है गैर कृषि के अंदर। तो ये जो कृषि की जाती है इन सभी के बारे में हम इस पाठ के अंदर क्या करेंगे, जानकारी हासिल करेंगे। तो सबसे पहला हमारा यहाँ पॉइंट आ जाता है उत्पादन का संगठन। उत्पादन संगठन क्या होता है, यानी कि उत्पादन करने के लिए, उत्पादन करने के लिए हमें जिन संगठित, जिन संगठित वस्तुओं का प्रयोग करते हैं उसे उत्पादन संगठन बोला जाता है। यानी कि उत्पादन करने के लिए जिन वस्तुओं का, जिन सेवाओं का हम उपयोग करते हैं, जिन वस्तुओं व किसका, सेवाओं का हम उपयोग करते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, उत्पादन संगठित कहते हैं। तो इनके अंदर चार महत्वपूर्ण चीजें हैं। जो उत्पादन का संगठन जो होता है, जो उत्पादन करने के लिए बनाया जाता है, उसमें चार महत्वपूर्ण चीजें क्या करती है, काम करती है। पहला तो क्या हो गया, भूमि। अब इससे आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं कि अगर भूमि नहीं होगी तो खेती नहीं हो सकती। फसल का जो उत्पादन किया जाएगा और छोटे उद्योगों के अंदर जो कच्चा माल आएगा वो कहां से आएगा, भूमि से। जब हम उसका उत्पादन करेंगे तब आएगा। दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज है, ध्यान से देखेंगे आप, वो हो जाती है श्रम। अब भूमि के ऊपर उत्पादन करने के लिए व्यक्ति को क्या करना होता है, शारीरिक श्रम करना होता है। जब तक मानव उस भूमि को जोतेगा नहीं, उसके अंदर सिंचाई नहीं करेगा, उसमें बीज नहीं बोएगा, उनकी रखवाली नहीं करेगा, तब तक उत्पादन नहीं हो सकता। और ये क्या कहलाता है, श्रम। कि उत्पादन की जो क्रिया करने के लिए जो जरूरी काम होते हैं उनको करने के लिए हमें मानव श्रम की जरूरत पड़ती है। और ये जो क्रियाएं होती है वो शारीरिक क्रिया करने वालों की सबसे ज्यादा हमें क्या पड़ती है, जरूरत पड़ती है। तीसरा हमारे पास आ जाता है भौतिक पूंजी। कि मान लो हमें श्रम की जरूरत है, अब कोई भी मजदूर है वो बिना मजदूरी के हमारे यहाँ पर काम नहीं करेगा, तो उसके लिए हमें किसकी जरूरत पड़ेगी? पूंजी की जरूरत पड़ेगी। किसकी जरूरत पड़ेगी? पूंजी की जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा कोई भी हम काम करते हैं खेत के अंदर तो उसके लिए हमें यंत्रों की जरूरत पड़ती है। किसकी जरूरत पड़ती है? यंत्रों की, मशीनों की जरूरत पड़ती है। वो मशीनें भी बिना पैसे के क्या नहीं की जा सकती है, खरीदी नहीं जा सकती है। यानी कि किसान के हल से लेकर के और जनरेटर है, टरबाइन है, कंप्यूटर है, तो इन सभी चीजों का मानव क्या करता है, इस्तेमाल करता है। तो वो किसमें आती है? भौतिक पूंजी के अंदर आती है। और भौतिक जो पूंजी है उसको भी हम दो भागों में बांट देते हैं कि ये क्या करते हैं, भौतिक जो पूंजी है हमारी उसको हम दो भागों में बांटते हैं। एक तो होती है स्थायी, कौन सी पूंजी होती है? स्थायी। अब स्थायी पूंजी कौन सी होती है? जो अपना स्वरूप बदलती नहीं है, जैसे कि मशीन है, अब मशीन तो मशीन ही रहेगी। औजार है, औजार क्या होगा, अपना स्वरूप नहीं बदलेगा, वो वैसा ही रहेगा। हल है, वो अपना स्वरूप नहीं बदलेगा, यानी कि ये स्थायी रहते हैं। इनका एक बार निर्माण करने के बाद इनका स्वरूप क्या नहीं होता है, बदलता नहीं है। ये क्या रहती है, बिल्कुल कई वर्षों तक इसका हम प्रयोग करते रहते हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं, स्थायी पूंजी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हमें? स्थायी पूंजी बोलते हैं। इसके अलावा दूसरी जो हमारे पास पूंजी आ जाती है वो आ जाती है कार्यशील पूंजी। कार्यशील का पूंजी का मतलब होता है जिसमें बदलाव आता रहता है। अब बदलाव किसमें आता है? एक तो कच्चे माल में बदलाव आ जाता है और एक किसमें आ जाता है, मुद्रा में। क्योंकि कच्चा माल बदल के किसमें आ जाता है, प्रसंस्कृत में। और मुद्रा का जब हम इस्तेमाल कर लेते हैं तो हमारे पास पैसे क्या हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। माल खरीदने के लिए जिस पूंजी का हम इस्तेमाल करते हैं तो मुद्रा क्या होती है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर वहन भी कर लेती है, वस्तुओं के लेन देन में भी क्या करती है, काम आती है। वस्तुओं का लेन देन जो होता है वो किससे होता है, मुद्रा से होता है। इसलिए कच्चे माल को और मुद्रा को हम किसमें लेकर के जाते हैं, कार्यशील पूंजी में लेके जाते हैं। क्योंकि जो कच्चा माल है उससे क्या करता है, बुनकर जो है सूत बनाएगा, तो कच्चा माल का क्या हो जाएगा, परिवर्तन हो जाएगा। और उसके बाद में जो चौथी जो चीजें हैं वो क्या होती है, अब ये सारी की सारी चीजें के लिए बाजार की जरूरत पड़ती है हमें। किसकी जरूरत पड़ती है? बाजार की जरूरत पड़ती है, बाजार की जरूरत पड़ती है। अब इस बाजार का निर्माण कौन करता है? मानव खुद करता है। कौन करता है? मानव। तो जो चौथी महत्वपूर्ण पूंजी है वो हमारे पास क्या आ जाती है? मानव पूंजी आ जाती है। कि मानव का जो ज्ञान है, मानव की पूंजी का मतलब क्या हो गया? मानव का ज्ञान। क्योंकि ये जो सारी चीजें हमने देखी है, पढ़ी है, समझी है, ये सभी तभी उत्पादन में कन्वर्ट हो सकती है जब मानव को इन सारी चीजों का क्या होगा? ज्ञान होगा। यानी कि मानव जब भूमि, श्रम और भौतिक पूंजी को एक साथ ला करके उसे उत्पादन के योग्य बनाएगा तो उसके लिए किसकी जरूरत पड़ती है? मानव के ज्ञान की जरूरत पड़ती है। इसलिए आजकल जो चौथी महत्वपूर्ण चीज आ जाती है वो क्या आ गई? मानव पूंजी। तो हमारे पास कितने घटक हुए? चार: भूमि, श्रम, पूंजी भौतिक, उसको हमने दो भागों में डिवाइड किया, स्थायी और कार्यशील। और चौथा हमारे पास आ जाता है मानव स्वयं। तो अगर हम इन चारों को संयोजित रूप से काम लेते हैं तो क्या कहलाते हैं? उत्पादन के कारक। कई बार यह प्रश्न आ जाता है, उत्पादन के कारक किसे कहते हैं? तो क्या कहेंगे हम? उत्पादन भूमि, श्रम और पूंजी को संयोजित करके, संयोजित का मतलब होता है जोड़कर प्रयोग करना, क्या कहलाता है? उत्पादन के कारक। इनको क्या कहा जाता है? उत्पादन के कारक। कई बार ये प्रश्न भी आ जाता है कि उत्पादन के महत्वपूर्ण कारकों का वर्णन कीजिए, आप बताएंगे भूमि, श्रम और पूंजी। और चौथा कौन आ जाता है? मानव स्वयं आ जाता है। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट में बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले हमने ये जाना था कि पालमपुर के अंदर सबसे ज्यादा पिचहत्तर प्रतिशत से ज्यादा लोग जो है लगभग किसमें लगे हुए हैं? खेती कार्यों में। तो सबसे पहले हम किसके बारे में अब जानेंगे यहाँ पर पालमपुर के अंदर खेती, और इसके बारे में हम हमारी आगे की कक्षा में अध्ययन करेंगे। Thank you.
Take control.